नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel V two nursing पे। दोस्तों, आज हम एक इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करेंगे। आ, वो टॉपिक है कि MP nursing जो एमपी से जीएनएम कर रहे हैं उनका रजिस्ट्रेशन जो है कि अप्लाई हो चुका है, लेकिन पता नहीं है कि उसका प्रोसेस क्या है, उसको ट्रैक कैसे करेंगे, अभी जो उसका पोजीशन है registration Application का वो कहाँ तक पहुँचा है, या अगर जो डिजिटल जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है वो अगर जनरेट हो गया है, आपके पास मोबाइल पे उसका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आ चुका है, तो डिजिटल रजिस्ट्रेशन कैसे Download करें, इन सब पे बात करेंगे। ठीक है, उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, it's request. ठीक है, तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि आपको अपना रजिस्ट्रेशन कैसे Download करना है, या अगर जो रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं जनरेट हुआ है तो उसका एप्लीकेशन का जो ट्रैक करना है वो उसका प्रोसेस कहाँ है, उसका पोजीशन कहाँ है, कहाँ तक पहुँचा है, ये कैसे पता करें। तो हम इस वीडियो के माध्यम से आपको सारी बात आपको बताने जा रहे हैं। ठीक है, जो मध्य प्रदेश नर्सेस रजिस्ट्रेशन काउंसिल से जिन्होंने जीएनएम किया है और वो 18-21 सेशन वाले हैं, ठीक है, 18-21 सेशन वाले हैं, उनके लिए हम बात कर रहे हैं। ठीक है, क्योंकि अभी 19-22 का जो सेशन है वो ऑलरेडी ऑनगोइंग है, रनिंग में है, उसका थर्ड ईयर का एग्ज़ाम अभी नहीं हुआ है। I hope कि uh, कुछ जल्दी ही उसका भी एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन आ जाए। तो ठीक है, तो आपको uh, दिखाते हैं कि आपको कैसे क्या करना है। ठीक है दोस्तों, चलिए आपको सिंपली गूगल ओपन कर लेना है। ठीक है, आप गूगल ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, गूगल में टाइप करना है। ठीक है, आपको गूगल में टाइप करना है M P N R C M P online. ठीक है, आपको इस तरह से M P N R C M P online करना है, आपको टाइप करना है, तो आपको इस प्रकार से पेज खुल जाएगा आपको। ठीक है, M P N R C dot M P online dot G O V dot in, इस पर आपको क्लिक करना है। ठीक है, इस पर क्लिक करने के बाद आपको इस प्रकार से एक पेज खुल जाएगा जो कि एम पी ऑनलाइन का एक पेज है, नर्सेस रजिस्ट्रेशन काउंसिल मध्य प्रदेश का। ठीक है, आपको वहाँ नीचे जाना है और आपको ये देखना है, आप देख सकते हैं, आपको ये जो आप देख रहे हैं डाउनलोड डिजिटल रजिस्ट्रेशन, ठीक है। डाउनलोड डिजिटल रजिस्ट्रेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ अप्लाई लिखा हुआ है, ठीक है, या Application Status है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको अप्लाई पे क्लिक करना है, ठीक है। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद, ठीक है, यहाँ पे आपको अपना एप्लीकेशन नंबर लिखना है। यहाँ पे क्या लिखना है आपको, अपना एप्लीकेशन नंबर, जो भी आपका एप्लीकेशन नंबर है एम आर करके। अगर आपके पास एप्लीकेशन नंबर नहीं है तो आप जो है अपने कॉलेज से संपर्क करें और उन्हें अपना एप्लीकेशन नंबर ले लें उनसे, ठीक है। एम आर करके एक एप्लीकेशन नंबर बनता है और उसके बाद यहाँ पे आप अपना डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, date of birth D D M M Y Y के फॉर्मेट में आपको अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फिल करना है। जैसे मेरा 25 है, 25 के बाद slash zero two slash one nine nine two, ठीक है, इस तरह से आपको भरना है। नीचे यहाँ जब आप आइएगा तो यहाँ पे आपको कैप्चा भरना है। कैप्चा कैसे भरिएगा, जैसे पाँच प्लस सेवन ट्वेल्व होता है तो आप यहाँ पे आपको ट्वेल्व लिख के शो कर देना है, ठीक है। जैसे आप शो कीजिएगा, अगर आपका रजिस्ट्रेशन है, जो है कि जनरेट हो चुका है, अगर जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपका जनरेट हो चुका है तो आपको यहाँ पे एक, एक पीडीएफ फाइल ओपन हो जाएगा। आप उस पीडीएफ फाइल में जो है कि उसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा, उसके बाद उसे आप आसानी से ओपन कर सकते हैं, ठीक है। अगर वो पीडीएफ में अगर जो पिन लगा हुआ है तो अपना डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद वो आपका जो है कि पीडीएफ ओपन हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अगर आपको इसमें दिक्कत हो रही है, अगर जो आप नहीं कर पा रहे हैं, आपको कोई परेशानी हो रही है, तो आप हमें जो है कि कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट छोड़ दीजिएगा और हम कोशिश करेंगे कि आपका जो है हम मदद कर सकें, ठीक है दोस्तों। तो इस प्रकार से आप अपना डिजिटल रजिस्ट्रेशन जो है कि डाउनलोड कर सकते हैं और अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को ट्रैक कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। बाकी इसमें आ, कुछ ऐसे भी दिए हुए हैं पॉइंट्स, जैसे आपको अगर जो डुप्लीकेट मार्कशीट, आपको मार्कशीट खो गया है या मार्कशीट में करेक्शन है, तो वो सब भी यहाँ पे ऑप्शन जो है कि अवेलेबल है। आपको इसका इंस्ट्रक्शन को फॉलो करके आप यहाँ से बहुत सारे ऐसे सर्विसेज हैं जिसका कि आप लाभ ले सकते हैं, ठीक है। तो ये mpnrc का एमपी ऑनलाइन का एक पोर्टल है, ठीक है दोस्तों। बाकी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद।